दोस्तों बॉल्यूड के सिंगा मजे देवएं जितना परदे पर गुस्सा दिखाते हैं उतना ही अपनी जिन्दगे में शान्त रहते हैं और सभी को इनका इशान्त वेवार बड़ा पसंद आता है दोस्तों कि आप जानते हैं शान्त दिखने वाले ये भनेता अपनी निजी इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको अजय की सबसे बड़ी कॉंट्रोवर्सी से रूबरू करवाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं सबी जानते हैं ये सलमान खान और विवे कॉबरो एक दूसरी एक दुश्मन है और जब विवे को विशाल भारतवाज ने अपनी फिल्म ओमकारा में कास्ट किया तो सलमान ने विवे को इस फिल्म से निकालने को कहा जब विशाल नहीं माने तो इन्होंने अजे देवगन स कहा कि वो देख लेंगे वो इनके मामले में नहीं बोले वरना अंजाम ठीक नहीं होगा सभी जानता है कि रवीना इनसे एक तरफा प्यार करती थी पर ये उनसे हमेशा दूर रहते थे जिसके चलते एक बार उन्होंने इनके खिलाफ यारूप लगाया कि इन्होंने ने धूका दिया है ये उनसे प्यार करते हैं इन्होंने तो उनके लिए कई love letter भी लिखे हैं इनके इस बयान से पूरी बॉलिवड में संसनी मच गई और इसका जवाब देते हुए इन्होंने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है अगर ऐसा है तो वो love letter मीडिया में दिखाए पर वो नहीं दिखा पाएंगी क्योंकि ऐसा कुछ है ही नहीं मुझे तो लगता है पागल हो गई है इन्हें अपना इलाज किसी अच्छे दमाग के डॉक्टर से कराना चाहिए इस घटना के बाद पूरी फिल्मी जगत में इनकी इस बात ने संसनी मचा दी थी अजय देवगन ने अपनी फिल्म होगी प्यार की जीत से शिल्पा शिर्टी को निकलवा दिया इसकी वज़े थी अक्षय कुमार से इनकी दुश्मनी उसी दोरान अक्षय और शिल्पा के प्यार के चर्चे पूरे बॉलिवड में चल रहे थे इसलिए जब निर्माता निल शर्मा ने अपनी इस फिल्म में इनके अपोजिट शिल्पाओं कास्ट किया तो इन्होंने इनके साथ काम करने समना कर दिया और कहा अगर शिल्पा इस फिल्म में रहेंगी तो वो नहीं रहेंगे मजबूरन शिल्पा को इस फिल्म से निकलना पड़ा दरसल ये ऐसा करके अक्षय कुमार पर निशाना साधना चाहते थे जिसके चलते शिल्पा इन दोनों के बीच पिस गई नमबर दो शारुख खान का कोलर पकड़ना ये बात उस समय किये जब काजोल शारुख खान की जोड़ी आन स्क्रीन बेस्ट जोड़ी बन गई थी उस समय इनका और काजोल का प्यार भी शुरू हो गया था एक दिन जब एक पार्टी में करन जोहर ने काजोल और शारुख को लेकर एक बात कह दी थी जोने बिल्कुल पसंद नहीं आई वो तुरंत ही काजोल से मिलने उनके फिल्म सेट पर पहुँच गए पर इन्हें इतना गुस्से में देखकर उनसे मिलने नहीं दिया गया जब ये एगले दिन उनसे दोबारा मिलने गए तो उनसे कहा गया कि शारुख खान सर का ओर्डर है कि किसी भी बाहरी आदमी को सेट पर ना आने दिया जाए ये बात सुनकर ये और गुस्सा होगे और सभी को धक्का देखकर शारुख खान के और बढ़ते चले गए उनके पास पहुँच कर इन्होंने उनका कॉलर पकड़ लिया जो काफी मुश्किल के बाद छुड़ाया गया जब इन्होंने तीज फिल्म में कंगना रणोत के साथ काम किया तो ये उनकी खुबसूरती पपे गल गए और शादी सुदा होने के बावजू दिन दोनों के बीच नजदीकियां बढ़ने लगी इनकी नजदीकियां पूरे बॉलिवड में छा गई और हर तरफ इनी के बारे में बाते हो रही थी झाल